कल मैंने अपने परिवार के साथ फिल्म आर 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 देखी वैसे इस फिल्म को किसी के प्रचार की ज़रूरत नहीं है ये अल्वीडी सारे existing records तोड रही है और नए बना रही है लेकिन देश भक्ती की भावना से भरी हुई ये फिल्म देश की संस्कृती, अस्मिता, गर्मा, एकता को बढ़ावा देती हुई अच्छे आर्ट को, कल्चर को बढ़ावा देती हुई ये फिल्म जब भी कोई सचा भारतिय देखेगा तो वो यही चाहेगा कि इसकी प्रशंता में दो शब्त कहे तो जो ये सदर्न की दो hearos हमारे सोतंतरता सेनानी हुए है भीम और राम, इनकी कहानी देखे हमें ये लगता है कि ऐसे ना जाने कितने अंसंग heroes रहें होंगे लेकिन आज की दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे अंसंग heroes है जिनके बारे में में स्ट्रीम मीडिया आपको कभी नहीं बताएगी जैसे कि इस फिल्म के जो राइटर है श्री केवी विजेंदर परसाद जी उन्होंने आज तक के सबसे सफल फिल्म में हमारी इंडस्ट्री को दी है 80 साल की उमर में भी वो इंडिया के सबसे बिजी राइटर है और बाकी लिखते होंगे स्क्रिप्ट 6 में ही ने, 2 साल, 5 साल या 10 साल में वो 15 दिन में ही लिखते हैं और उनको जब भी मिलते हैं तो ऐसा पूरा इंसान पैशन से भर जाता है और मुझे लगता है कि हमारी इंडस्ट्री में उनसे जादा पदम भी वूशन या उससे भी बढ़के कोई सम्मान होता है वो डिजर्व नहीं करता और ये उनकी जरूरत नहीं है ये हमारी जरूरत है, हम युवाओं की जरूरत है कि हमारे पास ऐसे आदर्श हों ताकि आगे चलकर इंडस्ट्री में ऐसे और लोग आए बागी इस फिल्म के हर कलाकार ने बहुत अच्छा काम किया है एंटी आर जी, राम चरन जी बहुत बहुत बहतरीन काम किया और इस फिल्म के जो डारेक्टर हैं उनके बारे में तो क्या ही कहें उनकी कोई तारिफ करना भी ऐसे होगा जैसे सूरज को दिया दिखाने जैसी बात होगी तो राजा मतलब के किंग, so all we can say is long live the king थैंक्यू पर आर आर आर